श्री गनेशाय नमहा नमशकार दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधारित है चंद्रमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उथार चड़ाव आते है वो चंद्रमा की स्तिधी लेकर आती है और इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज की जीवन को बहुत ज इस दिन आपको धन की कोई कमी नहीं होगी आपकी आर्थिक स्तिती मजबूत रहेगी पैसा आपके लिए आएगा इस समय में फिजुल के खर्चे भी नहीं होंगे आपकी चतुराई आपकी मधूरवानी इस समय में लोगों को प्रभावित करेगी इस समय में आपको पुत् इस समय में आपके नए रिष्टे कायम होंगे, नए मित्र बनेंगे, और जो भी सोचोगे, जो भी चुनोगे, उसमें आप सही करोगे, लव रिलेशन्चिप के लिए भी ये दिन शुब साबित होगा, आपको अच्छा जीवन साथ ही इस समय में मिल सकता है, इस समय में सरकार में आपकी प्रसिदी चारो और फैल सकती है, राजनीती में इंटरेस्टेट लोगों के लिए भी ये दिन बहतरिन साबित होगा, इस समय में नोकर, चाकर और वाहन का सुख आपको मिल रहा है, इस समय में नया वाहन लेना चाहते हो, या भूमी लेना चाहते हो, तो दिन इ अध्यार्थियों के लिए भी बेहतरिन रहेगा, पंचमभाव पर दुष्टी होने से आप इस समय में पढ़ाई में कॉंसेंट्रेट कर पाओगे, अपने लिए सही फैसले ले पाओगे, टीचर्स का और परिवार का सपोर्ट भी आपको ज़रूर मिलेगा, जिन स्टूड इस समय में आपकी चुस्ति स्पूर्टी देखने वाली होगी, काम करने की गती बढ़ेगी, काम करने की क्षमता बढ़ेगी, मन भी प्रसंद रहेगा, इस समय में व्यापारियों को खास लाब होने वाला है, ये दिन आपके लिए खास रहेगा, अगर आप इस दिन कोई प पाटनर्स का भी पूरा लाब होगा, जिनकी मदद से आप अपने काम को आगे बढ़ा पाओगे, इस समय में आपको विदेश से बढ़ा लाब हो सकता है, विदेशी जमीन से धन कमाने का मौका भी इस समय में आपको मिल सकता है, इस समय में जो स्टुडेंस कॉम्पिटिट एक्जाम्स देना चाहते हैं उनके लिए भी ये दिन काफी शुब सावित होने वाला है इस दिन आप कुछ प्लान करोगे तो उसमें काम्याभी आपको जरूर मिलेगी इस दिन आपके लिए सफेद और ब्लैक कलर का इस्तेमाल करना अच्छा रहेगा और इस दिन आठ अंक आ प्रेणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मार्ग दर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा दोस्तों सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है तो ब्रव्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम महनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाय घटित होती है जिसकी वजह से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिती में व्यक्ती को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है। दरअसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भागय को प्रभावित करती है, हमारे जीवन को प्रभावित करती है। और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती, वह चीजे हमारे चारों तरफ एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है, परन्तु हम उसको नहीं देख पाते, इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है, जिसकी वज़ को इस तरह की आदत होती है, कही से भी बाहर से आती है, कही भी जूते चपल फेक देते हैं, कही पर भी उतार देते हैं, कुछ-कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूते चपल डायरेक्ली उतार देते हैं, दोस्तो ध्यान रखे, जूते चपल हमेशा सा पर उने रखे साप सुत्रा रखे जूते चप्पलों को उनकी जगे पर कुछ इस तरह से रखे को देखने में भी अच्छी लगे अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिलकुल भी नहीं रहेगी साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चप के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चप के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चप के उपर कबार जमा दिखता है जी हा जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है इस वज़े से घर के चट को पूरी तरे से साप रखें क्लीन साथ ही दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है साथ ही दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मौजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घ गया है इससे धनकी देवी माता लक्ष्मी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चीड़-चीड़ा हट ह और चोटी चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है। आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है। इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है। इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूड का कच्रा नहीं रखना है। दोस्तों एक और खास बात है। हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिल्कुल भी शुब नहीं है। जी हां वो अशुब माना जाता है। घर में मकडी का जाला होना अशुब है। इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बद दाखना होगा तो दोस्तो कुछ ऐसे चोटे मोठे wedलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते हैं सकते हैं माा लक्षमी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाएं इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें धन्यवाद